पटना हाई कोर्ट ने शराबबंदी कानून को लेकर जो कुछ कहा है वो एकदम ध्यान से सुनना चाहिए। शराबबंदी कानून के तहत कार्रवाई करके जिस प्रकार से मात्र एक साल पुरानी गाड़ी को बेच दिया गया, उस गाड़ी को लेकर पटना हाई कोर्ट ने बेगूसराय के डीएम को जो निर्देश दिया, जो कार्रवाई करने का आदेश दिया, उसको भी ध्यान से सुनना चाहिए और जानना चाहिए कि आखिरकार किसी भी अदालत की तरफ से, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, हर अदालत की तरफ से शराबबंदी को लेकर नीतीश कुमार की सरकार की, बिहार सरकार की इतनी ज्यादा छीछा लेदर क्यों हो रहा है? आखिरकार कानून को लेकर बार-बार सवाल क्यों उठता है? आगे एक एक करके आपको सारी कहानी बताएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
कान्हा सेल्स लेकर आए हैं fridge, AC, sofa, bed, dining table तथा अन्य सभी प्रकार के लेटेस्ट और ब्रांडेड फर्नीचर और होम अप्लायंसेस होलसेल दाम में। शादी में उपहार देना हो या फिर अपने घर को सुसज्जित करना हो, अभी आए कान्हा सेल्स, जो कि स्थित है रिद्धि सिद्धि कॉम्प्लेक्स, राजेंद्र मोड़, गोपालगंज में, तथा एक और ब्रांच उपलब्ध है रेल पहिया कारखाना के पास, दरोगा राय चौक, दरियापुर, सारण में। अन्य किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए हुए तीनों नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।
सबसे पहले एक कहानी सुनिए कि बेगूसराय में एक मात्र एक साल पुरानी गाड़ी को जो बेगूसराय की पुलिस की फोर्स होती है, जो फौज होती है, वो वहां पर पकड़ लेती है। क्यों? तो 375 एमएल विदेशी शराब की बोतल के साथ। अब जो पुलिस है वो कहती है कि हमने शराब तो पकड़ा ही, उसके साथ हमने 5 प्लास्टिक वाला गिलास पकड़ा, एक गुटखा का पैकेट पकड़ा, इसके बाद एक माचिस पकड़ा, एक सिगरेट का डब्बा पकड़ा, और इन तमाम चीजों के बाद होता क्या है तो गाड़ी को जब्त किया जाता है और उसके बाद उस नई गाड़ी को तत्काल नीलाम कर दिया जाता है। अब पटना हाई कोर्ट क्या महत्वपूर्ण टिप्पणी करता है शराबबंदी कानून पर? तो पटना हाई कोर्ट कहता है कि शराबबंदी कानून के तहत अगर आपने नीलामी की है तो वो गलत है, आपने गलत किया है। पटना हाई कोर्ट बताता है कि कैसे आपने कानून को तोड़ दिया है, आपने उल्लंघन किया है। पटना हाई कोर्ट एक बड़ी बात बेगूसराय के डीएम को कहता है, कहता है कि आप जांच कराइए, पता लगाइए कि आखिरकार नई गाड़ी को तुरंत नीलाम कर देने में इतनी रुचि क्यों दिखाई गई, किसको फायदा दिलाना था। पटना हाई कोर्ट कहता है कि उस व्यक्ति के बारे में पता लगाइए जिस व्यक्ति ने इस गाड़ी को खरीदा, आखिरकार उस व्यक्ति को फायदा दिलाने के लिए तत्काल गाड़ी को नीलाम कर दिया गया।
अब पटना हाईकोर्ट ने जो पूरे के पूरे मामले पर सुनवाई की है, वो मामला बेगूसराय का है। हमने आपको बताया कि एक कार के अंदर 375 एमएल शराब की बोतल पकड़ी गई। उस बोतल में लगभग 200 एमएल शराब थी और इसी के कारण उस नई गाड़ी को पुलिस ने, प्रशासन ने तत्काल पकड़कर नीलाम करा दिया। अब इसी बात पर पटना हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला दिया, कहा कि अब तत्काल जो गाड़ी के बीमा की राशि है उसको एक मुश्त वापस कीजिए। उसने कहा कि दो महीने के अंदर पैसा आप वापस कीजिए, अगर दो महीने में पैसा नहीं मिला तो इसके बाद 12 प्रतिशत सालाना ब्याज जोड़कर आप पैसा वापस करेंगे, लेकिन आपको पैसा तो देना होगा क्योंकि आपने कानून का उल्लंघन किया। और शराबबंदी कानून पर पटना हाई कोर्ट ने महत्वपूर्ण टिप्पणी की। बाकी अब इसको लेकर चर्चा बड़ी तेज है कि शराबबंदी कानून के तहत लाख प्रावधान है, उन तमाम प्रावधानों प्रावधानों के अंतर्गत कैसे प्रशासन, मद्य निषेध विभाग के अधिकारी, पुलिस वाले तमाम लोग मनमानी कर रहे हैं। मनमानी का मतलब कि 200 मिलीलीटर शराब पकड़ते हैं, एक नई गाड़ी को शराब पकड़ने के आरोप में तत्काल जब्त किया जाता है और उसको नीलाम कर दिया जाता है। और पटना हाईकोर्ट खुद कहता है कि अब यह काम गलत हुआ है, आपको वापस पैसा देना होगा। और ऐसा कहते हुए नीतीश कुमार के शराबबंदी कानून पर आप कहिए कि पटना हाई कोर्ट ने महत्वपूर्ण टिप्पणी की है। अब आगे देखिए और क्या कुछ होता है। हालांकि शराबबंदी कानून को लेकर सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई तो हाई कोर्ट तक लगातार सवाल उठते रहे, लगातार कहा जाता रहा है कि शराबबंदी कानून पर आप विचार कीजिए। शराबबंदी कानून को बिना अध्ययन किए लागू कर दिया गया और जब बिना अध्ययन के कोई भी कानून बनता है तो उसका परिणाम ऐसे ही होता है। सुप्रीम कोर्ट ने यह महत्वपूर्ण टिप्पणी की थी। बाकी अब आगे देखिए और क्या कुछ होता है। आगे जो भी नई जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।